जै श्री राधे, जै श्री कृष्ण, जै माता रानी की मंदर शीबंसी वाले महात्मयलू चैनल के ओर से हम आप सभी भक्तों का हार्दिक अभिनंदन करते हैं आप सभी भक्तों को नवरात्री उस्सव की हार्दिक शुब कामनाई नवरात्री उस्सव 2021 के शुब अवसर पर आज हम आपको श्री दुर्गा सब्षती के छटे अध्याय की कथा सुनाने जा रहे हैं जो की इस प्रकार है जैमातारानिकी रिशी बोले कि देवी जी का इस प्रकार का वचन सुनकर दूत क्रोध से लाल होकर वहां से चला आया धुम्र लोचन से बोला कि है धुम्र लोचन तुम देर मत करो अपनी सेना के साथ वहां जाकर उस दुष्टा को केशों से पकड़ कर बल पुर्वक घसीरते होए यहां जल्दी ले आओ उसकी रक्षार्थ यदि कोई दूसरा महां उपस्तित हो चाहे वे देवता यक्ष गंधर्व आदी कोई भी क्यों ना हो उससे मार डालो रिशी कहने लगे हैं आग्या पाते ही वे धुम्र लोचन देत्य साथ हजार असरों की सेना लेकर शीगरी चल पड़ा वहां पहुंचकर उसने हिमालय पर विराजमान देवी को देखा और उंची वाज से बोला अरी शुम्ब निशुम्ब के पास चल यदि अभी भी पर संता से मेरे स्वामी के पास नहीं चलेगी तो स्मर्न रख तुझे बालों से पकड़ कर घसीडते हुए बल पुरवक में ले जाओंगा देवी कहने लगी है कि इसमें शंशे नहीं है कि तुम्हें द्यतेश्वर ने भीजा है तुम स्वेंबी बड़े बलवान हो बड़ी भारी सेना भी साथ लेकर आए हो इस प्रकार की दशा में मुझे बल पुरवक ले चलोगे तो फिर मैं तुम्हारा क्या कर सकती हूँ रिशी कहने लगे हैं जब इस प्रकार का उससे उत्तर मिला तो धुम्हर लोचन असुर देवी की ओर दोड़ पड़ा है तब तो देवी अंबिका जी ने हुंकार के शब्द से उसे उसी समय भस्म कर दिया है फिर तो असुरों की क्रोध में आई बड़ी सेना त अपने बाल फट कारता हुआ असरों की सैना पर उचल पड़ा उस सिह ने कुछ असरों को पंजे की मार से और कुछ एक को अपने जबनों से तथा कहीं एक महा असरों को नीचे पठक कर होट की दाड़ों से विदिर्न करके मार डाला कितने एक देतियों के केसरी ने ना खू कितनों के पेट फाड फाड कर गले के बाहर फटकारते हुए सीह ने रूधिर पान किया अत्यांत कुपित हुई देवी जी के वहान बलवान सीह ने शन भर में देट्यों की सेना का नाश कर दिया है देवी जी ने उस असुर धुम्र लोचन को मार डाला देवी के वहान सीह न शुम्र ने जब यह सुना तो उसके क्लोध का पारा चड़ गया उसके होंठ कापने लगे जट शुम्र ने चंड और मुंड दोनों देख्तेयों को आग्या दी कि हे चंड और मुंड तुम दोनों बड़ी भारी सेना लेकर वहां पहुंचो उसे जल्दी से यहां ले आओ उसे बालों से खींच कर अत्वा भांद कर ले आओ यदि इस प्रकार लाने में तुम लोगों को शंशे हो तो युद्ध करो सभी प्रकार के अश्ट शच्त्रों से सारे असुर मिलकर उसे मार डालो उस दूष्टा के मर जाने पर एमम सिहीं के भी मर जाने पर जिस दशा मे अंबिका पड़ी हो उसे बांद कर अपने साथ लेकर शिग्र ही लोट आओ तो यहीं पर श्री दुर्गा सब्षती के छटे अध्याई की कथा का विश्राम होता है के लिए आपका हार्दिक धनेवाद भगवान श्री राधा कृष्ण की माता रानी की कृपा सदा आप पर बनी रहे इसी मंगल कामना के साथ जै श्री राधा रानी सरकार की जै श्री कृष्ण भगवान की जै माता रानी की जै जै श्री राधे जै श्री राधे जै जै श् श्याम